नमस्कार मित्रों, आज बात करते हैं अहोई अष्टमी। संतान प्राप्ति के लिए अहोई अष्टमी के दिन राधा कुंड पर पूजा करने की मान्यता है। आज उसके महत्व और पूजा विधि के बारे में बात करते हैं। इस साल अहोई अष्टमी 8 नवंबर रविवार को मनाई जाएगी। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अहोई अष्टमी का व्रत रखा जाता है। यह व्रत महिलाएं अपने बच्चों की लंबी उम्र और स्वास्थ्य के लिए रखती हैं। कहते हैं कि जो माताएं इस दिन अपने बच्चों का हित चाह कर सच्चे मन से अहोई माता की पूजा करती हैं, उनके बच्चों की रक्षा स्वयं माता पार्वती करती हैं। मान्यता है कि कार्तिक मास की अष्टमी को वे दंपति जिन्हें संतान प्राप्ति नहीं हुई है वे निर्जला व्रत रखें और अष्टमी की रात्रि को 12 बजे से राधा कुंड में स्नान करते हैं। इसके बाद सुहागिनें अपने केश खोलकर रखती हैं और राधा रानी की भक्ति कर आशीर्वाद प्राप्त कर संतान रत्न प्राप्ति की भागीदार बनती हैं। मान्यता है कि आज भी पुण्य नक्षत्र में राधा जी और श्री कृष्ण रात्रि 12 बजे तक राधा कुंड में अष्ट सखियों, जो अष्ट सखियां हैं, उनके संग महारास करते हैं। इसके बाद पुण्य नक्षत्र शुरू होते ही वहां स्नान कर भक्ति करने वालों को दोनों आशीर्वाद देते हैं और पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। पौराणिक मान्यता है कि राधा जी ने उक्त कुंड को अपने कंगन से खोदा था, इसलिए इसे कंगन कुंड भी कहा जाता है। कथा है कि श्री कृष्ण गोवर्धन में गौचारण लीला करते थे। इसी दौरान अरिष्टासुर नाम के एक राक्षस ने गाय के बछड़े का रूप धारण करके श्री कृष्ण पर हमला कर दिया। इस पर श्री कृष्ण ने उसका वध कर दिया। तब राधा रानी ने श्री कृष्ण को बताया कि उन्हें अरिष्टासुर का वध तब किया जब वह गौवंश के रूप में था, इसलिए उन्हें गौवंश हत्या का पाप लगा है। इस पाप से मुक्ति के उपाय के रूप में श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी से एक कुंड का निर्माण किया जिसका नाम श्याम कुंड था और उसमें स्नान किया। इस पर राधा जी ने भी श्याम कुंड के बगल में अपने कंगन से एक कुंड का निर्माण किया और उसका ही नाम राधा कुंड पड़ा। स्नान करने के बाद राधा जी और श्री कृष्ण ने महारास रचाया था। महारास में दोनों कई दिन रात तक लगातार रास रचाते शुद्ध-बुद्ध खो बैठे। महाराज से प्रसन्न होकर राधा जी से श्री कृष्ण ने वरदान मांगने को कहा। इस पर राधा जी ने कहा कि हम अभी गौवंश वध के पाप से मुक्त हुए हैं, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि जो भी इस तिथि में राधा कुंड में स्नान करे उसे पुत्र रत्न की प्राप्ति हो। इस पर श्री कृष्ण ने राधा जी को यह वरदान दे दिया। इसका उल्लेख ब्रह्म पुराण एवं गर्ग संहिता के गिरिराज खंड में मिलता है। उल्लेख है कि महारास वाले दिन कार्तिक मास की अष्टमी, जिसे अहोई अष्टमी कहते थे, वही थी। अहोई अष्टमी राधा कुंड की पूजा विधि इस प्रकार है कि अहोई अष्टमी की रात दीपक जलाकर श्री राधा कुंड की आरती करें। आरती करने के बाद श्री राधा रानी को प्रणाम करें और अब श्री राधा रानी से प्रार्थना करें कि उनकी कृपा से आपको संतान की प्राप्ति हो। फिर रात ठीक 12 बजे पति पत्नी दोनों को राधा कुंड में स्नान करना चाहिए और स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होने के बाद कुंड के निमित्त पेठा यानी सीताफल का दान करना चाहिए। धन्यवाद।